जै शनी देर प्रियभग कड़ों मैं स्वामी राजशी शनी पीठ मंदित इस्ट पटे लगर नई दिल्ली से आज आपके समक्ष प्रस्तोत हूँ और आस्ट्रोलॉजी में रुच्ची रगता हूँ दस वर्ष की आयू से ही मैं अपने पूजने पिताश्री गुरु रजीष रिशी ची के निर्देशन में ऐस्ट्रोलॉजी नियुम्रोलॉजी एवं धर्म गंतों का अधयान कर रहा हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एस्ट्रोलॉजी एक साइन्स है जिसके सिध्धान्तों को हमारे रिशी मुन्यों ने वर्षों की तपस्या से और रिसर्च करकर हमारे धर्म शास्तों में पंकित किया हूँ मैं आज इनी विज्धानिक सिध्धान्तों के अधार पर और आज के ग्रे नक्षत्रों की सित्यों के अधार पर आपको आपका राशीफल बताने जा रहा हूँ तो क्या कहते हैं आपके सतारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है ये सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज कराशिकर आज 27 अर्पिल 2019 दिन शानिवार वैसा आप मास का ग्रश्न पर चल रहा है और आज 17 मीतिती शाम 5 बच के 1 मिनिट तक रहेगी और उसके बाद 8 मीतिती लग जाएगी आज अभी जीर मूरत दुपेर 11 बच के 30 मिनट से लेकर 12 बच के 44 मिनट तक रहेगा इस दौरान किसी भी शुपकारे के शिवाद करने से आप को उसमें सफलता प्राक्त होगी आज राहुकाल सुबे 9 बच के 6 मिनट से लेकर 10 बच के 42 मिनट तक रहेगा इस दौराना किसी भी शुपकारे को करने से बचे यदि आप भी अपने जीवन में किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं चाहें वे आपकी पढ़ाई में असा फलता और एक्जान से नंबर कमाना हो चाहें वे आपको नौकरी ना मिल पाए या आपकी प्रमोशन रुप रहे हैं या आपका बार-बार ट्रांसवर हो जाता है या आपका चलता हुआ व्यापार ठप पड़ गया है या आपके विवा में अनावशक विलंब हो रहा है या आपके ग्रहस्त जीवन में हमेशा कलिश की सिती मेरी करती है या आपके बच्चों का स्वास्ते आए दिन बिगड़ जाता है या अपने जीवन में आप अन्य किसी भी समस्या से पीड़ित है तो तुरंती स्क्रीन पर दियो इत नंबरों पर हमें संपर करें और मुझसे यानि कि स्वामी राजिशी से अपनी कुंडली दिखा कर ऐसे लोगी व्यक्ति का बुखार नहीं उतर पा रहा है तो आज इस उपाय को आस्मा कर आप उस व्यक्ति को जल से जल स्वस्त कर सकते हैं यह उपाय बड़ी सरलता से आज कोई भी राशी का जातक कर सकता है और आज इस उपाय को जानने के लिए आप लास्तर मेरा ये वीडियो देखते रहें चलिए आप जानते हैं कि मेश यानि कि एरीज राशी वाले जातक होगा आज का दिन कैसा रहने वाला है आज आज आपका भागे जोर मार रहा है और आज आप जिस भी कार्रे में भाग लेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और शूर से लेकर अन त कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी आज यजी कोचिंग सेंटर में आपका कोई टेस्ट है तो आप उसमें भी बहतरीन परफॉर्म करेंगे जिससे आपको अपनी तयारी का भी भाली भाती आइडिया लग जाएगा और आपका मोटिवेशन भी बढ़ेगा राजनीती के शेते से जुड़े विफक्ति आज चुनाव में अपनी दायवेदारी कायन करने में सफल होंगे और आने वाले चुनावों में किसी बड़ी पार्टी का टिकेट आपको मिल सकता है आज आपकी वज़ा से आपके पिता जी को भी फाइदा होने वाला है और उनका भागे भी आज आपकी प्रेजन्स में चमक उठेगा और उन्हें अपने व्यावसाय में आम दुन्यों के मुकाबले ज़ादा अधिक फाइदा होगा जो लोग विदेशों में पर्मनेंट रेस्टेंसी के लिए अपलाई करना चाते हैं आज इस दिशा में आपके द्वारा उठाया या कोई भी कदम आपको शुबफल देगा परंतु किसी बात को लेकर आज आप उदासी हो सकते हैं जिससे आप उतने कारों में रुची नहीं ले पाइंगे अपनी असफलताओं को याद करने के बिदाए यदि आज आज आप उनसे सीच लेकर आगे बढ़ने के लिए जतन करते हैं तो उससे आपको शुबफल राप्त होंगे आज कोई को दाना पानी डालना भी आपके लिए शुब होगा आज का आपका राशी फन देखते हुए मैं आपको चार स्टार देता हूं जिन भी व्यक्तियों ने हमारे इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है वेर के लिए अब जागते हैं कि आज का दिन ग्रिशब यानि कि टौरस राशी वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला हैं आज आपका स्वास से एकदम उत्तम रहेगा और सुबह उठकर ही आप अपने आपको एकदम तरोताजर में सूस करेंगे कंस्ट्रक्शन बिजनस से जुड़े उप्यक्तियों के लिए आज का दिन अत्यन चुब हैं आज आपको मन चाही सफलता प्राप्त होगी और मुनाफ़ा भी अधि होगा तेल के व्यापाजियों की सेल्स में भी आज बड़ोतरी होगी परन्तु आज आपके पिदा जी की तबेद खराब होने से आपकी मांसिक चिंताएं और भागदौण बढ़ सकती हैं आज आपकी अपने भाईयों से किसी बात को लेकर बहस हो सकती हैं और आपके संबन आज खराब हो सकते हैं आज रात को आपको बुरे सपने आने से आपकी नीद भी भंग हो सकती हैं आज प्रातर का लोटकर पवित्र होकर सुर्य देवत्ता को मीठा अर्ध प्रदान करें। आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूं। अब मैं आपको बताने जारा हूँ कि मित्थुन यानि कि जैमिनाई राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बितेगा आज आज आपके बच्चे आपको उन पर गर्व करने का मौका प्रदान करेंगे और आप उनके उजवल भविश्य को देखकर निश्चिन्त हो जाएंगे आज नया वाहन खरीदने के लिए आपका दिन पत्तम हो आज लोग आपके तेज की ओर आकर्शित होंगे और आपसे एक long term relationship, business या personal level पर establish करना चाहेंगे आज आपके सगे संबंदी, आपके सरला लेने, आपके बास आएंगे और आप भी अपने experiences के बल पर उन्हें सही advice दे पाएंगे जिसके लिए वे हमेशा आपके आभारी रहेंगे यदि आपका court में कोई मुकदमा चल रहा था, तो आज दूसरी party आपको out of court settlement के लिए अप्रोच कर सकती है उनके निमंतरन को आप सुईकार करें और उनके offer पर अपने lawyer से मश्वर अले हो सकता है आपका विवाद आज सुलच जाए और आपका अनूनी जंजटों से अजाद हो जाए आज आपको प्रातर का लोट का पवित्र होकर people के व्रिक्ष पर जल चड़ाना चाहिए आज काली गय की सेवा करने से भी आपको शिफर प्राप्त होंगे आज का आपका राशी फर देखते हुए मैं आपको चार्ज स्टार देता हूँ आए अग जानते हैं कि कर्थ यानि की गैंसर राशी वाले चाहतकों का आज का दिन कैसा भी देगा आज स्टूडेंट्स हायर एजुकेशन प्राप्त करनी के लिए मोटिवेट होंगे और इस दिशा में कोई भी कतम उठाना आज आपके लिए शुब होगा आज छुट्टी कर दिन होने का फायदा उठाकर आपको इससे सम्मंद में प्लानिंग करनी चाहिए क्या आपको के स्ट्रीम में जाना है और उसमें आगी क्या स्कोप है और कैसे आप एक अच्छी जगह पर एड्मीशन प्राप्त कर सकते हैं और अपने सपनों को साकाट कर सकते हैं आज आपकी अपने छोटे भाई के साथ किसी बात को लेकर वाद विवाध हो सकता है जिससे आपके बीच आज मन मुटाव के सिति उत्पर हो सकते हैं आज आपके मामा जी की घर से आपको कोई अर्शुब समाचा पाप्थ हो सकता है। आज आपका स्वास्त भी गड़वड हैगा और किसी भी कारे में आज आपकी रोची नहीं रहेगी। विशेश तोर पर आज लोग ब्लड पेशर के मरीजों को अपनी सेहर का ख्याल रटने क की जरूरत है। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपका स्वास्ते आए दिन बिगड़ जाता है जिससे आपको बार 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 बिस्तर पगड़ने की नौबत बढ़ जाती है। तो आज आप तुरंत ही स्क्रीन पर दियों नंबरों पर हमें कॉल करें और मुझसे यानि कि अपनी कुंडली दिखवा कर ऐसे उपाय प्राप्त करें जिनसे आपका स्वास्ते सदय उत्तम रहेगा और आप अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान दे पाएंगे। आज आप लेदर शूज या सैंडल्स का प्रियोक ना करें। आज का आपका राशी फल देखते हु आज आपको सीने में तकलीफ महसूस हो सकती है। अपनी दवाई टाइम से लें और खाने पीने के मामले में कंट्रोल बना कर रखें। आज आप अपने बच्चों को सही समय और सही जगह पर इन्वेस्ट कैसे करते हैं इसका ज्यान दें। आपके बच्चे जल्दी बड़ इसलिए इन चीजों से परेस्ता है। आज आपके सहायता से आपकी बहन के अटके हुए काम बन सकते हैं। आज आपकी बुआ के घर से भी आपको कोई शुब समाचार प्राप्त हो सकता है। आज यदि आप किसी का भी बुरा सोचते हैं तो उल्टा आप ही बरबाद हो सकत आज आप अपनी आइस में स्ट्रेंड भी महसूस कर सकते हैं आज अपने किसी भी कायदे के शुरुआत मीठा खाने के परशाथ ही करें इससे आपको उस कारे में सफ़कता प्राप्त होगी आज काली गाय को चारा खिलाना आज के व्यापार के लिए लाप प्रद होगा आज क आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीम स्टार देता हूं त्रिया बक्त कड़ों इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है एक्जान मेंच नंबर नहीं आ पा रही है या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है आपका जो व्यापार है उसमें व्रिद्धी नहीं आ पा रहे है आपके पास धंगी कमी बनी लेती है या आपका स्वास्त अच्छा नहीं रहता आप हर समय बेमार लेते हैं या आपके बच्चे बेमार लेते हैं या अन्य रजनी शिशी जी से या गुरु मारुक्मनी जी से या निम्रोलोजी के माध्यम से अपने लिए या अपने बच्चों के लिए एक लखी नाम जानने के लिए अपने व्यापार के लिए एक भागेशाली नाम जानने के लिए जिससे कि आप दिन दुनी राजचोगनी प्रगत करें आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं जिसके लिए आपको एक छूटी सी पीज जरूर देनी होगी जिसका प्रयोग शनी पीठ मंदिर के व्यवस्ता चलाने के लिए हमारे द्वारा गरीब लड़कियों के लिए फ्री कंप्यूटर इंस्टिूट चलाने के लिए धर कर्म के काम जैसे कि यग्यों मायग्यों के आयोजन के लिए प्रशाद एव लगगर के वित्रण के लिए किया जाता है आपके द्वारा दी गई इसी पीस में से हम अगले दिन प्रमोक रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा हवश्य करते हैं आई आप जानते हैं कि कन्या यानि कि वर्गोराशी वाले चाहतकों का आज का दिन कैसा भी देगा आज छुट्टी का दिन होनी के कारण आपका मन अपने घर को डेकुरेट करने का करेगा और ये आज आज आपके लिए शुब भी होगा क्योंकि इससे शनी देव की शुद आप्टर की विकेंसी के लिए अपलाय किया हुआ है तो आज आपको शुब समाचा प्राप्त हो सकते हैं आज आप दूद और दही दान ना करें आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ चलिए अब जानते हैं कि तुला यानि की लिब्रा राशी वाले जातकों का आज कर दिन कहता भीतेगा आज हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों को विशेंज तोर पर अपने ध्यान मेखनी की ज़ुवत है आज रख्त चाप बढ़ने से आपको हॉस्पिटल तक जाने की नौबत आ सकती है आज आपके शत्रू आपसे डर कर भागेंगे क्योंकि उनकी हर योजना को आप पहले से भाब कर विफल कर देंगे और उटा उन्हें ही नुपसान उठाना पड़ेगा आज आकी मुलाकात भी किसी हाई प्रोफाइल व्यक्ति से हो सकती है और उनसे अच्छे संबंद बनाने से आगे चल कर आपकी करियर में आपको फायदा हो सकता है आज तेल के फ्यापारियों और कंस्ट्रक्शन के बिजनस से जुड़े वर व्यक्तियों को मुनाफ़ा अधिक होगा यदि आप आखों के डॉक्टर हैं तो आज आपको आन दिनों के मुकाबने अधिक पेशेंट्स मिलने आएंगे आज आपके चोटे बाही को चोट फार्ट लगने की संबावना दिखाई दे रही है इसलिए उनका ध्यान रखे आज टाले कुट्टे को रोटी खिलाना आपके लिए अत्यंत्शम होगा आज आपको शाम की समय शनी मंदर जाकर शनी देव को तेल चडाना चाहिए और जैसा की मैं बता चुका हूँ कि जो वीवेक्ति डेली एंसियार में रहते हैं वो हमारे आपकर भी शनी देव जी को धूद दीव अरपन कर सकते हैं और अपने परिवार की सुख शान्ती के लिए मनत मांग सकते हैं आज का आपका राशी फर्द देखते हुए मैं आपको चार स्टार देता हूँ आईए अग जाते हैं कि व्रिश्चे यानि कि स्कॉर्पिय और राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा पनते हैं आज आपको अचानत धन प्राप्ति के योग दिखाई पड़ रही है आज आप अपने वेबसाई के लिए बहतरीन financial decisions लेंगे जिससे आप अपने खर्चों को कम कर पाने में सफल होंगे आज धर्म के प्रती आपका दुखाब बढ़ेगा और आज छुटी का दिन होनी के कारण आपको अपने परिवार के साथ मंदिर दर्शन करने के लिए जाना चाहिए इससे आपके मन को शांती मिलेगी आज आपको हमेश्या सच का साथ देने वाले सभाव के कारण समाज में आपका मान सम्मान आज बढ़ेगा आज आपको अपने ससुराल पक्ष से कोई शुब सूचना भी प्राथ हो सकती है आज खर्शा अधिक होने से भी आपकी चित्ताइं बढ़ सकती है आज आपको व्रत रखना चाहिए आज सूरे देटा को प्राथ रकाल पुटकर पवित्र होकर मीढ़ा अर्थ प्रतान करने से आपको उनका आशिवात प्राथ होता रहेगा आज का आपका राशी फ़स देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ अब मैं आपको बताने जारा हूँ कि धनू यानि कि साजिटेरियस राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भी देगा आज कला की ओर आपकी रूची बढ़ेगी और गायन बादन में रूची रखने वाले व्यक्ति प्रोफेशनल सिंगिक को आज करियर परसू करने के लिए मोटिवेट होंगे यदि आपका अपना वेबसाय है तो आज आप पर धनकी वर्चा होगी और कोई बहुत बड़ी ओपॉर्चिनिटी आज आपके हाथ लग सकती है विशेश तोर पर प्रॉपर्टी डीलर्स की आज कोई बड़ी डील फाइनलाइज हो सकती है जिससे आज उनकी चांदी हो जाएगी टूरिस्ट टैक्सी के बिजनस में कारवेट लोगों को भी आज कस्टोमर्स अधिक मिलेगी परत्तु आज छात्रों के लिए दिन शुब नहीं है और आज किसी न किसी कारवश उनके विद्या अध्यान में खलल पड़ा रहेगा और आज अपने टार्गेट से वे पिछड सकते हैं आज आज आपको कोई नया सब्जेक भी स्टार्ट नहीं करना चाहिए आज आपको क्रोध अधिका सकता है और दुएश में आकर आज आपके हाथों कुछ ऐसा हो सकता है जिसका पच्टावा आपको पूरे जिंदगी होगा इसलिए मेरी आपको सला है कि अपने गुस्टे को कंट्रोल में रखें और इसके लिए मेडिटेशन का सहरा भी आप ले सकते हैं आज आप अपनी खुशी को सेलिब्रेट ना करें अन्यथा आपको दूसरों की नजर लग सकती है आज आपको तेल भी दान नहीं करना चाहिए आज का आपका राशी फ़ल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूँ आए अर जानते हैं कि मकर यानि की कैप्रिकॉन राशी वाले चाहतकों का आज का दिन कैसा बीतेगा आज अपने भाईयों की साहत अमिले से आप हर मुश्किल का सामना करने में सक्षम हो जाएंगे आज आपके बल का सामना भी कोई नहीं कर पाएगा और आज विशिश तोर पर सीना में कारवेट जवानों को अपने शौरे का पदर्शन करने का मौका प्राप्त हो सकता है रेसलिंग कुष्टी इत्यादी खेलों में भाग लेने वाले खिराडी आज अपने प्रतिबंदियों को दूल चटा कर विजई होंगे आज आपके संबन आपके परिवार के साथ भी बहतर होंगे आज आप अपने परिवार के साथ वक्त बिताएं और उन्हें घुमाने के लिए कहीं भाहर लेकर जाएं और साथ में इंजॉय करें इससे आपके आपसी बॉन्डें बढ़ेगी आज आपको अपने खर्चों का भी ज्यान लगना है जरुर्वत से जादा खर्चा होने से आज आपकी मानसिक जिंताईं बढ़ सकते हैं आज आपकी मादाजी की तवियत बिगनने से भी आपको हास्पिटल के चक्र लगाने पड़ सकते हैं आज पीपल के विख्ष पे जल चड़ा कर आप सभी 33 करोड देवी देखताओं से अपने परिवार की सुख शांती की काम न करें आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो चमतकारी उपाय जिसे करने से यदि किसी भी बिमार व्यक्ति का बुखार नहीं उतर पा रहा है तो आज इस उपाय को करने से निश्चित तोर पर उनका बुखार जल से जल उतर जाएगा आज आप इस मंत्र का 108 बार जब करें और इस मंत्र से पानी को अभी मंत्रत करें ओम शान्ती शान्ती सर्वारिष्ट नाशिनी स्वाहा मैं आपके लिए इस मंत्र को धोराने जा रहा हूँ ओम शान्ती शान्ती सर्वारिष्ट नाशिनी स्वाहा जब आप 108 बार इस मंत्र का जाप करके पानी को अब मंत्रित कर लेंगे तो उसके पशाथ आप इस पानी को जो रोगी को है उसे पिलाएं तो उससे जल्द ही उनका बुखार उतर जाएगा और वे स्वस्त हो जाएगे चलिए आप जानते हैं कि कुम यानि कि अक्वेरिय साशी वाले जातकों का आज कर दिन कैसा भीतेगा लोही की मशीन जी के विक्रताओं और मैनिफाक्चर्स को आज कोई बड़ा ओर्डर मिलने से उन्हें अच्छा खासा मोनाफा कमाने का अफसर प्राप्त हो सकता है आज आप लाइफ इंशॉरंस और रिटार्मेंट प्लाइनिंग करने के लिए भी मोटिवेटेड रहेंगे आज आपको अपने पित्र पक्ष्टी और से भी लाप्राप्ती के अफसर दिखाई पड़ रहे हैं आज आज आपके ससुराल पक्ष्टे आर्तिक हालाग भी बहतर होंगे आज आज आपके भाई भेहनों की विदेश जाने के लिए उनको वीजा मिल सकता है आज आप दूसरों के कारियों में दखल अंदाजी देने से परेश करें क्योंकि इससे आज आज आपकी ही बन्नामी हो सकती है आज कच्चा दोद दान करना आपके लिए अत्याच्यों होगा आज आप मंदेर से प्रसाद रहेट करने से भी परेश करें परन्तों छातर आज distractions के कारण अपनी पढ़ाई पर ज्यान नहीं दे पाएंगे बार बार कोई न कोई disturbance होने से आपकी एकागरता आज भांग हो सकती है जिससे आप चड़चड़े भी हो सकते हैं आज लालच करना आपके लिए भारी पढ़ सकता है और इससे समाज में आपकी मान परतिष्टा को भी ठेश कहुं सकती है आज आप किसी भी हालग में मास और मदिरा का सेवन ना करें आज का आपका राशीफल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ आए आप जानते हैं कि मीन यानि कि पाईसज राशी वाले जातकों का आज कर दिन कैसा भी देगा आज आप चुस्ती फुट्टी से अपने सभी कारें को अंजाम दे पाएंगे जिससे आपके पेंडिक काम भी आज में बढ़ जाएंगे आज समाद सेवर को को सरकार की बूर से अपने कारें के लिए कोई मान सम्मान या पुरसकार भी हो सकता है एक महत्व कांशी व्यक्ति होने के कारण आज आज आपको छुट्टी का दिन के भर पूर फायदा उठाना चाहिए और करियर प्लानिक करनी चाहिए आप इस बात पर विचार करें कि आप अपने आपको आज से 10 साल के बाद कहां पर देखना चाहते हैं और वहाँ पर बहुशने के लिए आपको अपने जीवन में क्या बदलाव करने की आवश्यक्ता है और यदि आप कहीं पर जॉब करते हैं तो क्या आपकी वहीं पर करियर वो संबफ है या आपको जॉब सुच करने की जववत है आज आपको क्रोध अतिका सकता है जिससे आप अपने परिवार के सद्धियों को नराज कर सकते हैं सर के जड़ते बालों को देखकर आज आपको चिंता भी हो सकती है यदि आपकी शादी की बात कहीं पर चल रही थी तो आज उसमें अर्चने भी आ सकती है यदि आपको ऐसा लगता है कि आपकी शादी में अनावर्शक विलंग हो रहा है और आपकी शादी की उमर गुजरती जा रही है तो आज आप तुरंती स्प्रीन पर दियवन नंबरों पर हमें संपर्ख करने और गुरुरणी शिशी जी या गुरुमा रत्मणी द्वारा अपनी कुंडली दिखवा कर ऐसे उपाय प्राप करें जिनसे आपके शादी के योग मस्बूत होंगे और जल से जल आपका विवा तै हो जाएगा आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूँ क्या आपका बिजनिस फेल हो गया है? क्या आपके व्यपार में आपको लगातार घाटा हो रहा है? क्या आपको लगता है कि आपके काम धंदे पर किसी की बुरी नजर लग गई है? तो आज ही 133 देशों में प्रसित शरी मंदिर बाले परम पूज्य गुरू रजनीश रिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समधान जानिये अधिक जानकारी के लिए संपर्व करें कर्या रुष आता है अधिक जानकारी कान जानका समस्याओं की जानका समस्याओं का समस्याओं चाहते है समस्याओं